हेई गाइस वेलकम बैक तो माई निव व्लॉग कैसे हैं सब आयों पच्छे होगे और मैं भी बढ़िया हूँ अभी दुपहर का टाइम हो रहा है बस आयना के रूम में आई थी तो देख रही हूँ कबड इन्नों ने थोड़ी सी भी केर के रखी है तो बस वही समान थोड़ से बिस दिन में इसको मुझे पूरा हटा करके सेट करना पड़ता है बट अभी पूरा अच्छे से तो नहीं क्योंकि उसमें काफी टाइम लग जाएगा और अभी टाइम नहीं है इसलिए बस जो भी थोड़ा बहुत भिक्रा था वो सब हटा दिया है और यह सारे कपड़े हैं मुझे बॉश करने में डालने थे बॉश करने नहीं सिर्फ डालने है तो मैंने ले करके डाल दिया बॉश्र मशीन में और यह धुले हुए थे जो कल मैंने धुले थे तो अभी एकदम अच्छे से सूख गये हैं और हवा तोड़ी जादा चल रही थी ना तो इधर तो रुख जाता है बॉटल नहीं रखते हैं तो फिर वो चला जाता है फिर प्रॉब्लम भी हो जाती है पानी क्योंकि कई बार पीछे तरफ रहना तो आवाज नहीं सुनाई देती है उसलिए बॉटल में हमेशा यह सामने उसके लिए डग देती हूं तो बस कपड़े जो ह बाद में सेट कर दूंगी और अभी बाकी के काम मेरे घर के सारे हो चुके है खाना वगयर अभी सब बन गया है रोटी बनानी है मुझे बच्चों के लिए तो वो मैं थोड़ी देर में बनाऊंगी पहले में यह सारे कपड़े जो हैं फोड़ करके रख देती हूं और इधर काफी दिनों से मैं थोड़ा सा बूर वी ओपढ़े एधर काफी दिन होगा कि बाहर कहीं घूमने भी नहीं गया है तो मेरा मनों हो रहा है कि आप चल होके घूमने चलते तो प्लांट तो बना रहा है लेकिन देखते हैं कब टायम मेले पाता है क्योंकि सैटरेड संडे कोई इनको चुटी मिलती है कभी कभी सेटर डे को नहीं मिलती सिफ संडे एक दिन रहता है और उस दिन लगता है कि हाँ थोड़ा rest कर लेते हैं और काफी दिनों के वेकर तो याद दिन है कि लाश हम लोग कभ घूमने कए हैं बिल्कुल भी याद नहीं है बस यहीं पूटीन चल रहा होता है गर में तो फिर बोर हो जाते है फिर लगता है कि यार थोड़ा सा दो तीन दिन का भी चेंज हो जाए ना तो मूड फ्रेश हो जाता है तो अभी खेर कहा है अब देखते हैं अभी फिलाल तो अपने काम जो हैं वो निपटा लूं बहुत लेड़ भी हो रहा है काफी टाइम हो गया मेरे को और कपड़े बहुत जादा थे यहां पर बेटशीट वगएरा थी यहां रूम में भी एक्षिली रखा था वो भी मैंने फोड़ किया तो आप देख सकते हैं चेयर पूरी जो फुल हो गई है कितने सारे कपड़े हैं और तीन चाल ले हसे बिसी अगए पर I få कूछ दिन पहले ही मैं हजबन की कपड वो सेट किया वरना यहां पर तो विल्कुल कि कपड़े रखने की जगह ही नहीं सहों में आती हूं कि मैं कपड़े र přाकप अभी थोड़े से रूम थोड़ा साफ लग रहा है बालकनी थोड़ी सी साफ लग रही है फिर यहाँ पर मैं देख रही हूँ यहाँ पर स्लिपर्स वगरा सामने पड़ी है और अभी न मैंने आयना को जो होम टूशन लगवा दिया है अभी 15 दिन भी नहीं हुए होंगे तो वही मैं आने वा गई हूँ तो मैं बच्चों के लिए रोटी बना रही हूँ थोड़ी देर हुई है जादा टाम ने हुआ बच्चे थोड़ी देर पहले हैं स्कुल से तो मैंने उन्हें मेलक दिया था अब मैं यहाँ पर उनके लिए रोटी बना जिरू बागी खाना जो है वो मेरा आप सलता और वैसे वर्किंग डे जमें लोग रहेगा तब में को टाइम मतलब ऐसा लगता है ना कि सुबह से मतलब सारे काम मेरे मुश्टली हो जाते हैं सुबह तो फिर में पास बहुत टाइम लगता है कि मैंने पास पूरी दुपहर का मैं फ्री रहते हूं क्योंकि हजबन ग अब तो क्या है कि भी बस रोटिया नहीं करता है खाना खाने का और फोन में एडिटिंग करते हैं बिल्कुल भूग भी नहीं लगती है मैं को लगता है मैं अपना जो काम है वो पहले खतम कर लूं उसके बाद फिर मैं खालूँगी बच्चों के साथ रहता है तो बाच्च आप सभी भी आ जाई है हमाय सथ खाना खाने के लिए मैंने बनाई थी दाल चावल और रोटी सब्स याद नहीं बनाई थी और बस हमने खाना खा लिया है तो टेबल जो है वो मैं साफ कर दे रही हूं क्योंकि मैं हमाने वाली है फिर ऐसे पढ़ा रहे का अच्छा भी नहीं तो इसलिए मैंने जो है साफ कर दी है और वैसे भी खाना खाने के बाद टेबल को साफ भी कर देना चाही है और मैंने आप रूम में विलकूँ लेखदम से बंद कर दी हूँ खाना क्योंकि आप लोग पहले बहुत कमेंट करते-थे गी हैं क्योंकि बच्चे नहीं मानते थ वहाँ पर उस टाइम पर काफी गर्मी थी लॉबी में नहीं बैठा जाता था चाहे कूलर चल रहा हो चाहे फैन चल रहा हूं उससे कोई फरकी नहीं पड़ता था तो बच्चों के हिसाब से काम करना पड़ता है तो मैं इसलिए उनको दे देती थी यहां पर और बस यहां पर बॉट्स तो डेली होती है बॉटल बट बॉइल वे डेली नहीं कर पाती हूं और आज मैंने रखे हुई है और यहां पर में चाय भी जो है वो भी बंती जा रही है साथ में और चलिए रूम में दिखाती हूं आपको यह लोग कैसे खेल रही है टॉय कितना ज़्यादा सजा क अपने रूम में यहां पर इन्हों ने बना रखा है रूम डॉल का बेड्रूम लॉबी किचन हर एक चीज बना रखी काफी अच्छा लग रहा था और यह शी बिस्किट मांग रही थे तो मैंने बिस्किट दे दिया है उसे पाले जी ही पसंद है और भाई ने पीज़ा साले बेसिक जो है वो डाल दिया है तो चलिए कड़ाई को ढख देते हैं पक जाएगी और यहां पर मैं आटा लगा रही हूं और आटा आप सब देख सकते हैं किसमें लगा रही हूं अक्छिली बहुत थोड़ा सा आटा मुझे लगाना था रखा भी हुआ था इसलिए मैं सब्सक्राइब ने बोला है कि वह कंध ही आने वाली है तो अभी मुझे रात में ही सारे बरतन भी दिनने हैं क्योंकि कल बच्चों का स्कूल है और फिर सुबा बरतन ऐसे पढ़े रहते हैं तो बहुत जादा मतलब पूरा रूटीन जो है वो खराब हो जाता बरतन धुलने सब्सक्राइब आती जल्दी में रहां है तो बिल्कूल भी में पस टाइम नहीं रहता है और ये वीडियो तो मैंने बहुत फास्ट करके रखा लेकिन मेरे ओना बरतन धुले में काफी ज़्यादादा time लगया था एक से देळग्गंटे लग गया है पूरे बरतन को धुलने में टाइम लगता है में एड़ लुक जल्दी कर लेती है लेकिन मेरे को बहुत time लगता है और बरतन धुलने में पूरी जो ड्रेस है ना वो भी बूरी गीली हो गई है फैर पूरे तो मैं धुलने भी नहीं वाली हो तらい हो मैंने इतने बरतन धुल दी है जो मुझे सुपा जरूरे था जिनकी तो हो है, उन्हें अभी मैं set भी करना है अब काफी टाइम भी हो गया दस से उपर हो गया दस भी हो तो हमने खा नहीं खाया था और उसके बाद फिर एक घंटे लगवा मुझे इसमें लग गया मुझे सोने में भी लेट हो रहा है क्योंकि सुपा भी जल्दी उठना पड़ता है तो बस किचन में थोड़ा सा पानी ग क्योंगी क्योंकि यहां पर मैं रखते बिल्कूल भी नहीं सो सकती हूं मुझे बहुत ज़्यादा यहां पर छिपकलियों के डर लगता है बरतनों में रात में चड़ रही हो तो इसलिए बरतन अभी थोड़ा सेट कर देते हैं और उसके बाद फिर चलते हैं सोने के लिए और वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा पसंद आई हो तो लाइक कर दीजेगा जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बाबाई टेक केर